प्रदेश के मदरसे हाईटेक हो रहे हैं। मदरसों में पढ़ने वाले अल्पसंख्यक समुदाय के बच्चों को दीनी शिक्षा के साथ ही उन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोजगार परक शिक्षा प्रदान की जा रही है। अल्पसंख्यक समुदाय के युवाओं को उनकी शिक्षा और स्किल के अनुसार रोजगार देने के लिए रोजगार मेलों का भी आयोजन होने जा रहा है। योगीराज में यूपी का अल्पसंख्यक समुदाय प्रदेश और देश की तरक्की में योगदान के लिए तैयार हो रहा है। ये कहना है प्रदेश के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री दानिश अली का, जो सर्किट हाउस में प्रेस से मुखातिब हुए।
सर्किट हाउस में प्रदेश के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री दानिश अली ने अल्पसंख्यक आयोग के उपाध्यक्ष अशफाक सैफी के साथ विभागीय समीक्षा बैठक की। इस बैठक में सभी मदरसों के मुतवल्ली और अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी मौजूद रहे। अल्पसंख्यक मंत्री ने कहा कि मदरसों को तकनीक से जोड़ने के लिए टीम उपाय वेबसाइट से जोड़ा जा रहा है। वहीं अल्पसंख्यक युवाओं को रोजगार देने के लिए रोजगार मेलों का भी आयोजन हो रहा है।
आगरा सर्किट हाउस में आगरा के जो हमारे मदरसे के ज़िम्मेदार लोग हैं, उनसे मुलाकात की, मदरसे के बच्चों से मुलाकात की, अल्पसंख्यक समाज के लोगों से, मुस्लिम समाज के लोगों से मुलाकात की। हमारे साथ अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन जनाब अशफाक सैफ़ी साहब, उत्तर प्रदेश वक्फ विकास निगम के निदेशक जनाब गुलाम मोहम्मद साहब, हमारे क्षेत्रीय महामंत्री बंटी जी, तमाम ज़िम्मेदार लोग यहाँ मौजूद हैं। और अभी हमने जिस तरीके से उत्तर प्रदेश की हमारी योगी सरकार हमारे अल्पसंख्यक नौजवानों के बेहतर विकास के लिए, बेहतर भविष्य के लिए काम कर रही है, उसके बारे में चर्चा की हम सबने। और मदरसा शिक्षा को मजबूत बनाने के लिए जो अभूतपूर्व काम मुख्यमंत्री जी ने 2017 से लेकर अब तक किए, उसकी भी चर्चा हुई। अभी मदरसा शिक्षा में अल्पसंख्यक कल्याण विभाग ने एक और शानदार पहल की है और मदरसे के बच्चों को भी डिजिटली एम्पावर करने के लिए, उनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कनेक्ट करने के लिए 4 अक्टूबर से एक सेमिनार का भी शुरुआत हुई है। उसके लिए हमने एक वेबसाइट को भी लॉन्च किया है। वेबसाइट का नाम है टीम यूपीआई, टीम उपाय,
अल्पसंख्यक मंत्री ने कहा कि योगी राज में अल्पसंख्यक समुदाय की स्थिति में सुधार हुआ है। अल्पसंख्यक समाज के बच्चों को उनकी प्रतिभा के अनुरूप मंच प्रदान किया जा रहा है। उनकी शिक्षा के साथ खेल प्रतिभा को विकसित करने के लिए स्पोर्ट्स के भी आयोजन हो रहे हैं।
जिसमें कनेक्ट होके हमारे मदरसे के बच्चे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जो हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, उसको डिजिटली हम उनको पावरफुल बना पाएँ, इस नीयत से हमने इसकी शुरुआत की है और इसका बहुत पॉजिटिव रिस्पांस प्रदेश भर से मिल रहा है। और हर दिन उसमें साइंस टेक्नोलॉजी से जुड़ी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़ी इस वेबसाइट पे एक क्लासेस और एक जो है पूरी जानकारी आएगी, जिससे मुझे पूरा यकीन है कि हमारे बच्चे, मदरसे के बच्चे, जो हमारी सरकार की सोच है, प्रधानमंत्री और जी और मुख्यमंत्री जी की सोच है कि मदरसों के बच्चों के एक हाथ में कुरान शरीफ और एक हाथ में कंप्यूटर यानी टेक्नोलॉजी होना चाहिए, उस दिशा में हमने ठोस कदम उठाया है। इसके साथ साथ मदरसे के अल्पसंख्यक छात्र हमारे जो अल्पसंख्यक बाहुल क्षेत्रों में जो हमारे अल्पसंख्यक नौजवान हैं, उनको रोज़गार से कनेक्ट करने के लिए उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने अल्पसंख्यक समाज के बीच विशेष रोज़गार मेलों का भी आयोजन कराया है। उत्तर प्रदेश के हर मंडल में ये रोज़गार मेले लगने हैं। अभी लखनऊ में, आजमगढ़ में, गोरखपुर क्षेत्र में लगे हैं। जल्द ही आगरा में भी एक बहुत बड़ा अल्पसंख्यक समाज के लिए, नौजवानों के लिए विशेष रोज़गार मेला होगा। जिस
लोकसभा में भाजपा सांसद राम सिंह विधूड़ी की अल्पसंख्यक सांसद दानिश अली के खिलाफ असंसदीय टिप्पणी हो या फिर जामा मस्जिद इंतजामिया कमेटी और शहर मुफ्ती के बीच विवाद, अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री ने किसी भी सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया।
देखिए, मदरसा शिक्षा के बेहतरी के लिए लगातार हमारी योगी सरकार काम कर रही है। अभी हमने यूडाइस कोड पर भी मदरसा के बच्चों का इनरोलमेंट सुनिश्चित कराया है और जहाँ से भी ऐसी शिकायतें आती थी कि या ऐसी कंप्लेन आती थी कि हमारे मदरसों के बच्चों के अटेंडेंस में कोई ऐसे ऐसी कोई दिक्कत है या ऐसी कोई गड़बड़ी है, उसको भी दूर करने की दिशा में हमने ठोस कदम उठाया है। हमारे उत्तर प्रदेश में 16,513 मदरसे हैं, जिसमें यूडाइस कोड के रजिस्ट्रेशन के बाद तेरह लाख बानवे हज़ार छः सौ छत्तीस हमारे बच्चों की संख्या उत्तर प्रदेश के मदरसों से निकल के आई है और इन सब बच्चों को हम प्रॉपरली एजुकेट करके बेहतर भविष्य जोड़ने के लिए काम कर रहे हैं।
अल्पसंख्यक समुदाय के प्रमाण पत्र जारी होने के सवाल को भी अल्पसंख्यक मंत्री टाल गए। वहीं मुस्लिम समुदाय के अलावा माइनॉरिटी में शामिल सिख, पंजाबी, सिंधी, जैन, पारसी समुदाय के हितों की रक्षा के सवाल पर अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री ने कहा कि सरकार ने हर वर्ग का ख्याल रखा है।
तमाम हमारे अल्पसंख्यक समाज के जो लोग हैं, चाहे हमारे मुस्लिम समाज है, चाहे हमारे सिख समाज है, चाहे हमारे जैन समाज है, चाहे हमारे क्रिश्चियन समाज है, सभी के लिए बौद्ध समाज है, पारसी हैं, सबके विकास के लिए हमारा माइनॉरिटी डिपार्टमेंट काम कर रहा है। हर जो मज़हब है उसको डेवलपमेंट से कनेक्ट करने के लिए, चाहे पारसी हमारे भाई हो तो जियो पारसी नाम की स्कीम है, चाहे हमारे सिख समाज के लोग हैं उनके लिए स्कीम है, चाहे हमारे तमाम अन्य जो भी लोग अल्पसंख्यक समाज के लोग हैं वो किसी के लिए स्कॉलरशिप स्कीम्स है, किसी के लिए जो पेयजल की योजना है हमारे अल्पसंख्यक कल्याण विभाग द्वारा पेयजल की योजना बनाई जा रही है।
आपको बता दें कि इस समय आगरा में जामा मस्जिद इंतजामिया कमेटी और शहर मुफ्ती के बीच विवाद सुर्खियाँ बटोर रहा है। वहीं वक्फ संपत्ति से संबंधित कई मामले हैं, लेकिन अल्पसंख्यक मंत्री ने इन मुद्दों पर कोई भी टिप्पणी नहीं की। वे विभागीय समीक्षा बैठक कर सड़क मार्ग से लखनऊ के लिए रवाना हो गए। सी न्यूज के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।